Hello friends, welcome to our channel technical Atmaram. दोस्तों मैं हूं Atmaram Tayade और आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे दोस्तों pressure switch क्या होता है, pressure switch के function कैसे होते हैं, pressure switch क्या काम करता है, ठीक है, उसका पूरा ऑपरेटिंग प्रोसेस दोस्तों आज इस वीडियो में हम समझेंगे। दोस्तों कोई भी pressure switch हो उसका फंक्शन एक ही होता है कि वो प्रेशर के हिसाब से अपने कॉन्टैक्ट चेंज करता है। प्रेशर के हिसाब से जो भी प्रेशर हम उसके ऊपर सेट करेंगे उसके अकॉर्डिंग वो अपने कॉन्टैक्ट चेंज और करेगा, ठीक है। तो यही pressure switch का फंक्शन होता है, मतलब प्रेशर के हिसाब से ऑन ऑफ होना है ना। इसका फंक्शन अभी मेरे पास ये इंडफॉस का pressure switch है, सभी के फंक्शन एक जैसे होते हैं, उनके मॉडल भले चेंज हो सकते हैं, कंपनियां चेंज हो सकती है, ठीक है दोस्तों। ये इंडफॉस का इसको हम समझते हैं इसका इंटरनल फंक्शन क्या होता है। ये जो स्केल बनी रहती है इसमें प्रेशर कितना सेट किया है हमने वो बता देता है। अभी यहाँ पे जैसे ये ऊपर का जो नॉब है इससे हम प्रेशर सेट कर सकते हैं, इसको कम ज़्यादा कर सकते हैं, ठीक है। अभी हमारा प्रेशर है कुछ डेढ़ के डेढ़ बार के आसपास है ना, डेढ़ बार के आसपास है। हम इसको घुमा के एक भी कर सकते हैं, दो भी कर सकते हैं, जितना भी हमारी रेंज है उसके अकॉर्डिंग हम इसको सेट कर सकते हैं। <clears throat> अभी इसको मैंने जैसे एक बार पे सेट कर दिया, ठीक है। इधर बार वैल्यू है, इधर पी एस I value है। पी एस I के हिसाब से देखा जाए तो लगभग पंद्रह पी एस I के आसपास सेट है वो, ठीक है। बार के हिसाब से देखा जाए तो एक बार है ना, ठीक है दोस्तों। अब इसमें क्या होता है, इसमें फंक्शन क्या क्या होता है कि ये सेट हो गया। अब इसके पीछे देखा जाए तो ये स्प्रिंग लगा रहता है। स्प्रिंग मतलब जो भी प्रेशर हम सेट करेंगे, जैसे एक के जी एक बार सेट किया तो ये स्प्रिंग के ऊपर एक बार का प्रेशर हमने अप्लाई कर दिया, मतलब स्प्रिंग एक एक बार का प्रेशर स्प्रिंग के ऊपर अभी लग चुका है, इतना वो प्रेस हो जाता है। मतलब एक के जी का बार और के जी की यूनिट लगभग सेम होती है, मतलब एक बार का प्रेशर इसके ऊपर अभी हमने अप्लाई कर लिया, स्प्रिंग उसके हिसाब से वो कंप्रेस हो गया, ठीक है। और यहाँ पे एक डायफ्राम लगा रहता है दोस्तों, यहाँ पे एक डायफ्राम लगा रहता है, ठीक है। इस साइड स्प्रिंग रहता है, यहाँ पे डायफ्राम रहता है। और ये जो लाइन रहती है हमारा जो भी पाइप जिसके अंतर्गत जैसे कोई लिक्विड फ्लो हो रहा है या स्टीम फ्लो हो रही है, जो भी चीज़, तो वो यहाँ से होंगे और यहाँ से इंसर्ट होंगे, अंदर की ओर जाएंगे और डायफ्राम के पास में डायफ्राम को प्रेस करेंगे, ठीक है। ऊपर स्प्रिंग, नीचे स्टीम या जो भी लिक्विड है हमारा वो रहेगा, ठीक है दोस्तों। अब इसका फंक्शन हम समझेंगे। और इसमें ये जो कॉन्टैक्ट बने रहते हैं, इसमें तीन कॉन्टैक्ट बने रहते हैं, ठीक है। तीन कॉन्टैक्ट देखिए, ये तो ये सामने वाले दो कॉन्टैक्ट है, इसको बोलते हैं हम N O contact, N O contact, ठीक है दोस्तों। ये सर्किट के हिसाब से देखा जाए तो एन ओ कॉन्टैक्ट ये एन ओ कॉन्टैक्ट है ना। इसके ऊपर देखेंगे आप तो ये दो नंबर लिखा है, ये मेरे उंगली के पास में दो नंबर लिखा है, और इसके ऊपर इधर वाले पे तीन नंबर लिखा है, शायद स्पष्ट ना दिखे। और ये सामने की ओर है जो जंग लगा हुआ उसके ऊपर एक नंबर लिखा है, मतलब वो एक नंबर है, ये वो एक नंबर कॉन्टैक्ट है दोस्तों, ठीक है। ये एक नंबर कॉन्टैक्ट हो गया, ये दो नंबर हो गया और ये तीन नंबर कॉन्टैक्ट हो गया, ठीक है। जो एक नंबर है, सॉरी ये जो दो नंबर है ये हमारा कॉमन है, कॉमन, ये कॉमन डायग्राम में देखेंगे आप तो ये सी, ये दो नंबर कॉन्टैक्ट है, ये कॉमन है, इसको सी से शो कर दिया, ठीक है। और जो एक नंबर है, एक और दो, ये हमारा हो गया एन सी पॉइंट, मतलब जो एक एक नंबर है वो एन सी है, ये एक नंबर एन सी है ना, ये एक नंबर एन सी पॉइंट हो गया। और जो तीन नंबर है ये एन ओ पॉइंट है, ये तीन नंबर है ना, ये एन ओ पॉइंट है, ठीक है, समझ गए। अब इसके सर्किट को हम समझेंगे, ठीक है दोस्तों।
इसमें जो मेटेलिक पट्टी रहती है, ये ये जो मेटेलिक पट्टी रहती है, तो ये पट्टी ये समझेंगे हम अभी डायग्राम में आपको बता रहा हूँ, अभी प्रैक्टिकल भी दिखा दिया, ये पट्टी आई वो वही है, ठीक है। ठीक है, ये स्प्रिंग है हमारा, ये स्प्रिंग अभी हमने मैंने पीछे आपके और बता दिया, ये हमारा स्प्रिंग, ठीक है, ये स्प्रिंग वही है, ठीक है। डायफ्राम, ये हमारा डायफ्राम है जो अंदर इसका अंदर लगा हुआ है, ठीक है दोस्तों, ये डायफ्राम हो गया, ठीक है। अब इसका फंक्शन को हम समझेंगे। ये इनलेट, ये इनलेट हम मैंने यहाँ पे दे दिया, ठीक है। अब इसका फंक्शन को हम समझते हैं किस तरह ये काम करेंगे तो, ठीक है। अभी सर्किट में हम इस तरह समझेंगे दोस्तों कि इसमें आप देखेंगे कि ये एक नंबर कॉन्टैक्ट है, ये एनसी है, ये दो नंबर है, ये कॉमन है, और ये तीन नंबर है, ये नो है, ठीक है। ये हमारा स्प्रिंग लगा है, स्प्रिंग डायग्राम में मैं आपको पता है ये स्प्रिंग लगा हुआ रहता है, ठीक है। ये स्प्रिंग, ये स्प्रिंग वही है ना, ये वाला स्प्रिंग, ठीक है। और जो ये टर्मिनल जो बताया, ये दो नंबर टर्मिनल है हमारा, दो नंबर, दो नंबर कौन सा हुआ, ये बीच वाला, ये सी, ये दो नंबर उसके आगे लिखे, ये तीन नंबर है, तीन नंबर ये, ये तीन नंबर कॉन्टेक्ट है, ये नो बोलते हैं इसको, ठीक है। और जो पीछे की ओर मैंने बताया था ये, ये एक नंबर है, है ना, एक नंबर ये नीचे, इसको एन सी कॉन्टैक्ट बोलेंगे, ठीक है। ये जो डायफ्राम लगा है, ये, ये जो डायफ्राम लगा है, ये मैंने अभी आपको बताया कि डायफ्राम ये इसके अंदर नीचे की ओर लगा है, ठीक है। तो हम अभी इस चीज़ को हम समझेंगे दोस्तों। अभी आप देखेंगे सर्किट के हिसाब से ये दोनों आपस में जुड़े हैं, कौन कौन से जुड़े हैं, एक नंबर और दो नंबर आपस में यहाँ जुड़े हुए हैं, मतलब ये आपस में शॉर्ट है, मतलब एनसी है, मतलब क्लोज है, नॉर्मली क्लोज है, ठीक है। अगर मल्टीमीटर से चेक करेंगे हम तो ये दोनों पॉइंट, एक सी और एन सी, मतलब ये दो, एक और दो आपस में शॉर्ट बताएंगे। एक और दो कौन से कॉन्टेक्ट हो गए, ये एक नंबर ये नीचे वाला हो गया और दो नंबर ये, ये आपस में शॉर्ट बताएंगे। अभी चेक करेंगे हम नॉर्मल तो, ठीक है, ठीक है, क्योंकि आपस में यहाँ पे शॉर्ट है, ठीक है। और ये ओपन बता रहा है, कौन कौन से ओपन बता रहा है, ये तीन नंबर कॉन्टैक्ट तो ओपन बता रहा है। अगर कॉमन के साथ इसको चेक करेंगे तो ओपन बताएंगे, क्योंकि यहाँ पे शॉर्ट नहीं है, ये ओपन है। तो ये तीन नंबर है, ये दो के साथ इसको चेक करेंगे तो ये ओपन बताएंगे, ठीक है। अब इसके मेन फंक्शन को हम समझेंगे कि क्या होता है कि pressure switch को हम दो तरह से यूज़ कर सकते हैं, या तो प्रेशर बढ़ जाए तो सर्किट को ट्रिप करे, या प्रेशर कम हो जाए तो सर्किट को ट्रिप करे, हम अपनी इच्छा अनुसार उसका यूज़ कर सकते हैं। सब कुछ ये कॉन्टैक्ट के ऊपर ही डिपेंड करता है, ये जो कॉन्टैक्ट लगे है एक दो तीन इसके ऊपर ही डिपेंड करेंगे, ठीक है। अभी जैसे हमें ऐसा चाहिए, हमें सर्किट ऐसा बनाना है कि हमारा जो प्रेशर है वो एक के जी रहे, एक के जी के ऊपर हो, एक के जी के एक के जी या एक के जी के ऊपर हमारा प्रेशर रहे, तो ये क्या करे कि हमारा सप्लाई मतलब जैसे एक के जी का प्रेशर होता है, ये हमारा कॉन्टैक्ट चेंज कर दे, ठीक है। एक के जी के ऊपर सप्लाई हो तो कॉन्टैक्ट चेंज कर दे। हम इसके लिए अभी हम इसका यूज़ करेंगे। अब ये यूज़ किस लिए करेंगे, अभी हमने इसमें एक सेट कर दिया, एक के जी एक बार का प्रेशर हमने इसमें सेट कर दिया, के जी या बार एक ही होता है लगभग, ठीक है, इसलिए उसको के जी बोलता हूँ समझो। एक के जी हमने सेट कर लिया। अब अगर इसका प्रेशर एक के जी के अंतर्गत है तब तक इसमें कुछ भी कॉन्टैक्ट चेंज नहीं होगा, ठीक है। ये दोनों ओपन है, है ना, तो ये मतलब ओपन मतलब ये एनओ है तो ये एनओ ही रहेंगे। कब तक एनओ रहेंगे, जब तक हमारा प्रेशर एक के जी के अंतर्गत है तब तक ये दोनों एनओ रहेंगे, मतलब ओपन रहेंगे।
लेकिन जैसे ही प्रेशर हमारा एक के जी के ऊपर हो जाता है तो ये कॉन्टेक्ट चेंज हो जाएंगे, जो ओपन थे, जो एनओ थे वो एनसी हो जाएंगे और जो एनसी थे वो एनओ हो जाएंगे। समझ गए दोस्तों? मतलब ये नॉब <clears throat> मतलब क्या होता है नॉर्मल देखा जाए तो प्रेशर हम इधर से अप्लाई करें, जैसे यहाँ से प्रेशर जाएगा हमारा डायफ्राम के ऊपर, उसको प्रेस करेंगे, डायफ्राम को प्रेस करेंगे। ऊपर से तो हमने एक केजी का प्रेशर वो स्प्रिंग के ऊपर डाल के रखा है, ठीक है, लेकिन डायफ्राम का प्रेशर नीचे से की ओर ज़्यादा मतलब पुश करेगा, <clears throat> नीचे का प्रेशर ज़्यादा हो गया <clears throat> तो डायफ्राम को पुश करेगा, जिससे क्या होगा कि वो स्प्रिंग को ऊपर की ओर पुश करेगा, जिससे क्या होगा नीचे का प्रेशर ज़्यादा हो गया तो वो एक के जी से ज़्यादा हो गया तो वो ऊपर स्प्रिंग को पुश करेगा, तो हमारा जो स्प्रिंग है ऊपर की ओर उठेगा। उससे उठने से क्या होगा कि ये जो मेटलिक पट्टी बनी है ये पट्टियाँ भी ऊपर उठेंगी, ये पट्टियाँ भी देखेंगे आप यहाँ पे। अभी मैं डायग्राम के हिसाब से बताऊँ, यहाँ पे हमने प्रेशर दे दिया, ये आएगा ये डायफ्राम को पुश करेगा ऊपर की ओर, पुश करेगा, एक के जी से ऊपर ज़्यादा प्रेशर है तो ये स्प्रिंग को स्प्रेस करेगा, दबाएगा तो स्प्रिंग हमारा ऊपर उठेगा, ये नॉब भी ऊपर उठेंगी और ये इसके ऊपर अप्लाई होगा। और ये क्या होगा, ये पट्टी को ये ऊपर पुश करेगा, ये मेटलिक पट्टी जो बताई मैंने ये वाली, <clears throat> ये यहाँ पे देखिए ये मेटलिक पट्टी हुई है, इसको पुश करेंगे ऊपर तो ये क्या होगा, ये आपस में ऊपर टच हो जाएंगे और नीचे ओपन हो जाएंगे। ऊपर टच होगी मतलब ऊपर का कॉन्टेक्ट क्या होगा, एनओ था तो एनसी हो जाएगा मतलब क्लोज हो जाएगा और नीचे का एनओ हो जाएगा। <clears throat> मतलब जो तीन नंबर था, तीन नंबर पे सप्लाई आना चालू हो जाएगा क्योंकि तीन नंबर क्लोज हो जाएगा और एक नंबर एनओ हो जाएगा मतलब ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह क्या होगा कि ये ये दो और तीन इसका सिग्नल हमने पीएलसी को दिया मान लो, तो ये ओपन था लेकिन अभी ऑपरेट हो गया, प्रेशर ज़्यादा हो गया तो ये पीएलसी को सिग्नल देगा, पीएलसी क्या करेगा उस वाल को सिग्नल दे देगा जो लाइन में लगा है, उस वाल को ये वो क्या कर देगा ओपन क्लोज कर देगा, क्लोज कर देगा तो क्या लाइन का पूरा जितना भी मतलब पानी आ रहा है वो रुक जाएगा और हमारा सप्लाई डिस्कनेक्ट हो जाएगा, ठीक है, लाइन का पानी का सप्लाई डिस्कनेक्ट हो जाएगा। तो इस तरह हम pressure switch का यूज़ किया, ठीक है, मतलब प्रेशर बढ़ने बढ़ने पर हमने उसका कटअप होने के लिए उसका यूज़ किया, लेकिन हम इसको इस तरह भी यूज़ कर सकते हैं कि प्रेशर कम हो जाए तो ये कटअप करें। <clears throat> तो उसके लिए क्या किया, बढ़ने के लिए हमने ऊपर के यूज़ किया था, एनओ यूज़ किया था, कटअप करने के लिए हम एनसी यूज़ करेंगे, ठीक है, एक और दो यूज़ करेंगे। और उस कंडीशन में क्या होगा कि ये तब यूज़ होगा जब हमारा प्रेशर कंटिन्यू बना है। अभी मान लो ये लाइन पानी के साथ जुड़ी है और हमारा प्रेशर कंटिन्यू एक के जी के ऊपर ही है, pressure switch जो ऑपरेट है इसमें कॉन्टेक्ट चेंज ऑलरेडी बने हुए हैं। अभी क्या था कि प्रेशर एक के जी के ऊपर था तब तक ये एनओ थे, लेकिन प्रेशर जैसे एक के जी के अंतर आ गया ये हो गया एनसी, मतलब फिर से ये एनसी हो गया और ये सिग्नल कहाँ दे देगा पीएलसी को, पीएलसी फिर वाल को देगा, वो वाल के हिसाब से वो वाल ओपन हो जाएगा और फिर से हमारा लिक्विड आना चालू हो जाएगा, है ना। इस कंडीशन में इस तरह हम इसका मल्टीपल यूज़ कर सकते हैं, दो तरह से यूज़ कर सकते हैं, या तो प्रेशर ड्रॉप होने पर कर सकते हैं या प्रेशर इंक्रीज होने पर इसका यूज़ कर सकते हैं। तो यही फंक्शन इसका pressure switch का रहता है दोस्तों, ठीक है। अगर मेरा हिसाब से मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो आप लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और फ्रेंड सर्कल में शेयर जरूर कीजिएगा दोस्तों। तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू।